Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of news simplified. तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे national suicide prevention strategy why is it needed के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जरा देखते हैं आखिर National Suicide Prevention Strategy आखिर न्यूज में क्यों है। देखिए, recently ministry of health and family welfare ने National Suicide Prevention Strategy को अनवेल किया है, जो suicide को रोकने के लिए गवर्नमेंट द्वारा लाई गई पब्लिक हेल्थ प्रायोरिटी के तौर पर अभी तक के अपनी तरह का पहला स्ट्रेटजी प्रोग्राम है। तो इस वीडियो में हम समझेंगे कि आखिर National Suicide Prevention Strategy है क्या, आखिर इसकी गोल क्या है, आखिर इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या होगा और गवर्नमेंट द्वारा लाई गई इस पॉलिसी की जरूरत ही क्यों है, means why is it needed. तो सबसे पहले जरा समझते हैं स्ट्रेटजी और गोल के बारे में कि जो स्ट्रेटजी लाई गई है उसकी स्ट्रेटजी क्या है और गोल क्या है। देखिए, अगर according to ministry of health and family welfare की बातें करें तो ये पॉलिसी आने वाले डिकेड के लिए मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स जो भी हैं उनको सॉर्ट आउट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है और साथ ही साथ जो प्रिवेंशन ऑफ suicide के लिए जो हम एक प्रोग्राम लेकर चल रहे हैं उसके लिए एक स्टेज प्रिपेयर करेगी। बेसिकली इसमें कहा गया है कि इसकी गोल की अगर हम बात करें तो इसमें कहा गया है कि टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में गवर्नमेंट की तरफ से कोशिश की जाएगी कि जितने भी suicide के कारण जो मोर्टेलिटी रेट है, जो करंट सिनेरियो में इलेवन पॉइंट थ्री है, उसे कम करके टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री तक टेन परसेंट तक लाना। मीन्स आप समझिए इसे कम से कम करना, जो हम करंट में देख रहे हैं सुसाइडल रेट हमारे नेशन में बढ़ता चला जा रहा है, तो उसे कम करने के लिए ये स्ट्रेटजी लाए गए हैं। अब जरा बात करते हैं कि इसके ऑब्जेक्टिव क्या होंगे। स्ट्रेटजी की तो हमने बात कर ली, गवर्नमेंट टारगेट लेकर भी चल रही है कि टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री तक टेन परसेंट तक जो मोर्टेलिटी रेट है suicide के कारण उसको टेन परसेंट तक लाना, बट जिसके ऑब्जेक्टिव क्या होंगे उसको कुछ पॉइंट के माध्यम से समझते हैं। देखिए, अगर ऑब्जेक्टिव की बात करें तो बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है फर्स्ट इसका, इफेक्टिव सर्विलांस मैकेनिज्म को डेवलप करना। इसमें क्या करेगी गवर्नमेंट, इसमें इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट का टारगेट है कि नेक्स्ट थ्री ईयर में वो इफेक्टिव सर्विलांस मैकेनिज्म को डेवलप करेगी ताकि जो सुसाइडल मोर्टेलिटी रेट है उसे कम किया जा सके। और नेशन वाइज की बात की जा रही है इसमें पूरी तरह से। और सेकंड की अगर हम बात करें इसके ऑब्जेक्टिव की, तो सेकंड आप समझिए कि साइकाट्रिक ओपीडी को एस्टेब्लिश करना। इसमें गवर्नमेंट का टारगेट क्या है कि नेक्स्ट फाइव ईयर में आप सभी जगह पर जितने भी डिस्ट्रिक्ट लेवल हैं वहाँ पर साइकेट्रिक ओपीडी को डेवलप करना। करंट सिनेरियो में क्या होता है कि आप बहुत जगह देखेंगे, बहुत जो छोटे छोटे डिस्ट्रिक्ट वगैरह होते हैं वहाँ पर जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल होते हैं वहाँ पर साइकेट्रिक ओपीडी नहीं होती है। इसके पीछे मेन कारण क्या बताया जाता है कि जो डॉक्टर्स हैं, जो मेन साइकाट्रिस्ट हैं इंडिया में, उनकी कमी है, जिसके कारण साइकेट्रिस्ट ओपीडी सभी छोटे छोटे डिस्ट्रिक्ट लेवल पर नहीं होते हैं। तो मेन टारगेट क्या होगा कि नेक्स्ट फाइव ईयर में सभी डिस्ट्रिक्ट में आप समझिए कि साइकेट्रिक ओपीडी को डेवलप करना, ताकि जो suicide prevention मैकेनिज्म की हम बात कर रहे हैं उसे और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग किया जा सके। इसके बाद अगर हम बात करें ऑब्जेक्टिव की, तो देखिए इसमें कोशिश की जाएगी कि इसमें एक मेंटल वेल बीइंग करिकुलम को एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में इंटीग्रेट करने की बात की गई है। इसमें कहा गया है कि नेक्स्ट एट ईयर में आप समझिए कि देखिए सब कुछ टारगेट लेके चल रहे हैं गवर्नमेंट। पहले क्या थ्री ईयर का टारगेट है, फिर फाइव ईयर का टारगेट है, फिर एट ईयर का टारगेट है। तो एट ईयर में टारगेट क्या है कि जितने भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है वहाँ पर एक मेंटल हेल्थ से रिलेटेड एक सिलेबस को शामिल किया जा सके, ताकि जो बेसिक लेवल से ही जो हमारी मेंटल प्रॉब्लम वगैरह होती है उससे रिलेटेड सारी लोगों को जानकारियाँ रहें और आने वाले दिनों में जो सुसाइडल मोर्टेलिटी रेट है उसे कम किया जा सके। तो आप इस ऑब्जेक्टिव के माध्यम से समझिए कि गवर्नमेंट क्या कोशिश करने वाली है। वो टारगेट लेकर चल रही है कि जो क्वालिटी है इस प्रोग्राम की उसे और ज़्यादा इन्हेंस किया जा सके और बेसिकली मेन टारगेट यही है कि एक बेटर मैकेनिज्म के साथ आगे बढ़ें और जो हमारे नेशन में सुसाइडल स्ट्रेटजी है, जो पॉइंट बढ़ते चले जा रहे हैं, सुसाइडल आप केसेज देख रहे हैं बढ़ते चले जा रहे हैं, जैसा कि हम डेटा से आगे डिस्कस भी करेंगे कि इंडिया में सुसाइडल रेट कितना है, तो वो इसे कम करना। और अब बात आती है कि इसे आखिर इस पूरे के पूरे जो मैकेनिज्म है उसे रन कैसे किया जाएगा, मीन्स इंप्लीमेंटेशन कैसे किया जाएगा, इंप्लीमेंटेशन लेवल क्या होगा, जरा इसको एक एक करके समझते हैं। देखिए अगर बात करें इंप्लीमेंटेशन की तो इसमें देखिए सारे जो स्टेक होल्डर होंगे वो कौन होंगे, क्योंकि जब तक इंप्लीमेंटेशन अच्छी तरह से नहीं होगा तो किसी प्रोग्राम का सक्सेस होना सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या होता है इंप्लीमेंटेशन पे। तो इसमें फाइव मेन स्टेक होल्डर होने वाले हैं। फर्स्ट कौन होने वाला है? फर्स्ट तो होगा कि जो नेशनल लेवल पे मिनिस्ट्रियल स्टेक होल्डर होंगे वो होंगे। सेकेंड नंबर पे होंगे स्टेट गवर्नमेंट होगी, स्टेट गवर्नमेंट के बिना सपोर्ट के आप समझ सकते हैं स्टेट में इसे इंप्लीमेंट नहीं किया जा सकता अच्छे से। थर्ड नंबर पे होगा डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी जितने भी, जिसे हम ऑलरेडी बात कर रहे हैं कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे सारे साइकेट्रिक ओपीडी को डेवलप करना ये एक टारगेट होगा। फोर्थ नंबर पे जो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर है वो है निमहैंस बेंगलोर। निमहैंस एशिया की सबसे बड़ी साइकेट्रिक कॉलेज हॉस्पिटल मानी जाती है, तो उसका सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले होने वाला है यहाँ पर। और फिफ्थ नंबर पर जितने भी नेशन में अदर टॉप जो मेंटल हेल्थ इंस्टीट्यूशन वगैरह है वो सारे मिलकर ये जो पूरा प्रोग्राम है उसे इम्प्लीमेंट करेंगी और कोशिश करेंगी कि आने वाले दिनों में नेशन में अगले डिकेड में जो पूरा का पूरा जो मोर्टेलिटी रेट है सुसाइडल का उसे कम किया जा सके। तो अब सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या आती है कि वाई इज it needed, हमें इस तरह की स्ट्रेटजी की आखिर ज़रूरत ही क्यों है, क्यों हमें इस तरह का स्ट्रेटजी चाहिए। तो इसे हम एक डेटा के माध्यम से समझते हैं जो ऑलरेडी एनसीआरबी ने हाल फिलहाल में शेयर किया था, तो अब हम आसानी से समझ पाएंगे कि हमें इस तरह की स्ट्रेटजी की आखिर ज़रूरत क्यों है। तो आगे बढ़ते हैं। देखिए अगर बात करें वाई it is needed की, तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है एनसीआरबी का डाटा जो ये कहता है कि अकेले देखिए 2022 में, अगस्त 2022 में एनसीआरबी ने एक डेटा जारी किया था, इसमें कहा था कि अकेले 2021 में, आप बात कीजिए, देखिए ईयर 2021 की बात करें, इसमें कहा गया था कि इंडिया में सुसाइडल के कारण 1.64 लाख लोगों की डेथ सिर्फ और सिर्फ समझिए कि suicide के कारण हुई है। मीन्स आप समझिए कि सिर्फ 1.64 लाख मीन्स एक लाख चौंसठ हज़ार लोगों ने इंडिया में suicide किया था 2021 में। तो आप समझिए ये 2020 का जो डाटा था उससे 7.2% ज़्यादा था। मीन्स जो सुसाइडल रेट है वो बढ़ता चला जा रहा है। जहाँ 2020 की बात हम कर रहे हैं वहाँ से 2021 में 7.2% ज़्यादा सुसाइडल केसेज देखने को मिले हैं। तो ये एक सबसे इंपॉर्टेंट बात है, चिंता की बात है। देखिए इसमें कहा गया है कि जो कोविड नाइन्टीन की हम बात करते हैं 2020 में जो कोविड के कारण हमारे नेशन में देखा था बहुत बड़ा पेंडेमिक आया, उसमें कहा गया according to government of India data की बात करें तो उसमें कहा गया था कि इंडिया में सिर्फ 1.48 लाख लोगों की मीन्स एक लाख अड़तालीस हज़ार लोगों की डेथ हुई थी इंडिया में 2020 में कोविड नाइन्टीन के कारण। बट जहाँ सुसाइडल की बात हो रही है, सुसाइडल केसेस की बात हो रही है, उसकी हम बात करें तो ये जो 2020 का डाटा है 1.48 लाख, उससे 10% ज़्यादा 2021 में हम देख रहे हैं कि इंडिया में सुसाइडल मोर्टेलिटी रेट है। मीन्स 10% ज़्यादा लोगों ने इंडिया में suicide किया। मीन्स कोविड से भी बड़ी प्रॉब्लम क्या हमारे लिए, ये सुसाइडल प्रॉब्लम जो नेशन में बढ़ता चला जा रहा है, ये एक सुसाइडल केसेस को हैंडल करना सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, इसलिए गवर्नमेंट इस तरह की स्ट्रेटजी लेकर आ रही है। देखिए इसमें एनसीआरबी ने कहा है एवरी ईयर पूरे नेशन में आप अक्रॉस समझिए कि एक लाख से ज़्यादा लोग suicide करते हैं, तो ये बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंट करने वाला सिनेरियो है, जिसके कारण गवर्नमेंट आगे बढ़कर ये स्ट्रेटजी लेकर आ रही है। इसमें देखिए बेसिकली एनसीआरबी ने जो डेटा वाइज डिस्कशन किया है उसमें एज ग्रुप को भी डिसाइड किया है। इसमें अकेले कहा गया है कि जो 80 से लेकर 45 एज ग्रुप के लोग हैं, इसमें 65% केसेस जितने भी दर्ज हुए हैं वो अकेले 18 से लेकर 45 एज ग्रुप के लोग थे। मीन्स इंडिया में 18 वर्ष से लेकर 45 वर्ष तक की उम्र के जो लोग हैं वो सबसे ज़्यादा suicide कर रहे हैं, ये 2021 का डाटा कहता है। तो आप समझिए कि ऐसी सिचुएशन में जहाँ किसी भी नेशन के लिए जो 18 से लेकर 45 एज ग्रुप होता है वो एक एसेट के तौर पर होता है, वैसे में उनका suicide करना किसी भी नेशन के लिए क्या हो सकता है, बहुत बड़ा लॉस होता है। तो आप आसानी से समझ सकते हैं डेटा के माध्यम से कि वाई इज it needed. तो हमें इस तरह की स्ट्रेटजी की क्यों ज़रूरत है आप आसानी से समझ सकते हैं, क्योंकि इंडिया में सुसाइडल रेट बढ़ता चला जा रहा है और इसके पीछे जो सबसे बड़ा कारण ही बताया गया है कि मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही हैं। लोग क्या हो रहे हैं, डिप्रेशन में चले जा रहे हैं और डिप्रेशन के कारण वो सुसाइडल की कंडीशन तक पहुंच जाते हैं। तो बेसिकली गवर्नमेंट का टारगेट यही है कि जो मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स हैं उन्हें सॉर्ट आउट करते हुए नेशन में जो सुसाइडल रेट है, मोर्टेलिटी रेट, उसे कम किया जा सके और इसके लिए गवर्नमेंट ये स्ट्रेटजी लेकर आई है। तो होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thanks for watching.